धम्मपद चित्वग गाथा कथा नमबर 41 ये सावित्य की कथा है तिस्य थेर की है तिस्य थेर जिनका नाम बाद में पुती गत तिस्य पढ़ गया एक तिस्य थेर थे तिस्य बहुत जगे नाम आएगा बड़ा फेमस नाम है भगवान बुद्ध के समय का तिस्य का मतलग है तीन चीज के लिए तीन वस्तूओं के लिए तीन बात के लिए कौन सी तीन बात है बुद्ध धम और संग के लिए जो अपने आपको समर्वित करता ह उसे नाम तिस्से पड़ता है, इसलिए तिस्से नाम बहुत famous है, आज कल भी बच्चे को तिस्से नाम रखना चाहिए, यानि तीनों चीज के लिए, तो तिस्से जो थेर थे, उन्होंने भगवान से पवज्जा ली, पवज्जा लेने के बाद में वो ध्यान साधना करने जो कमिया रही होंगी, जो बातें खराब हुई हैं फाइलों के अंदर, उसकी वैसे उनके सरीर पर छोटे-छोटे दाने आने लगे, दाने बड़े होने लगे, वो फफोलों में पड़ लगे, और वो सड़ने लगे, तो उनमें से मवाद निकलने लगा, तो उनका जो पक जाता था, सारे भुकों ने उनका नाम पुती गत तिस्से रख दिया, पुती माने होता है सड़ा हुआ मवाद, और गत माने होता है सरीर, और तिस्से माने उनका नाम जो था, यानि तीनों के लिए, तो पुती गत तिस्से, यानि सड़े हुई मवाद के सरीर का तिस्स ये नाम उनका पढ़ गया भगवान बुद्ध ने उनकी अवस्था देखी और उनकी अवस्था देखने के बाद ये जाना कि अब ये अरत होने के, निबान होने के अमत्त पद को प्राप करने के, अमरत पद को प्राप करने के लिए अमरत छकने के लिए अब ये त्यार हैं अवस्था में आ चुके हैं तो भगवान बुद्ध ने उनके पास गए उनकी चीवर बगएरा उसको धोया उनकी मवाद को साफ किया और उनको कहा के थे इससे अब आप इस तरह की देशना करो ये देखो कि जैसे आपका सरीर वियाना रहित वियाना रहित मतलब जिससे सौफ्टर चलता है विज्ञान सहित यानि विज्ञान रहित अब आपके सरीर में वियाना नहीं है विज्ञान नहीं है और ये एक जैसे पेड जो बारिज के दिनों में जहाँ पानी भरा रहता है दलदल वहाँ जैसे पेड तूटके गिर जाता है और उसका लठा स्रलता रहता है इस तरह से आप देखो अपने सरीर को और इस तरह की देशना देकर वहाँ से वो चलेगे जो पुती गत तिस्से भिकुते उन्होंने अपने सरीर को इसी तरह से देखा और देखते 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 वो अरहत हो गए दुखों से मुक्त हो गए सभी जितने जीते जी दुखते उन सब से उनकी छुटकारा मिल गया तब भगवान गुद्ध ने ये गाथा कही जो गाथा नमबर 41 धंपत के अंदर आती है गाथा इस प्रिकार है अचीरंग वतेंग कायो पथविंग अधी सिस्सती छुद्दो अपेत वियानो निरत्थंग वे कलिंगरंग अचीर का मतलब है जो चीर नहोँ चीर जो सब्द आता है वो आता है बहुत लंबी आयू को या बहुत लंबी समय को जैसे का चिरंग काल तक चिरायू रहें चिरंग तो जो चिरायू वाला जो सब्द है अगर उसमें ए लगा दें तो अचिरायू हो जाएगा यानि कमायू वाला तो अचिर का मतलब है अस्थाई वतेंग वतेंग माने होता है दुख की समवेदना जैसे ओ कहते हैं या दुख की जो वेदनाय सम्वेदनाय होते हैं उसको वत्य बोलते हैं अचीरंग वत्य कायो कायव आने होता है सरीर यानि के सरीर के अंदर जो ये दुख की सम्वेदनाय है जो दुख आता है ये एस्थाई हैं इंपर्मानेंट है ये चली जाएंगी खतम हो जाएंगी प्रत्विंग अधी से सती प्रत्विंग जो सब्द है वो प्रत्वी को बुला हुआ है प्रत्वी यानि प्रत्वी पर अधी से सती का मतलब है लेटा हुआ जाएगा यानि लेटा हुआ पड़ा होगा अधी से सती का मतलब है कि लेट जाएगा यानि कि ये सरीर प्रत्वी पर लेट जाएगा बिना सम्मिधनाओं के चुद्धो अपेत वियाणो चुद्धो माने चुद्ध तुछ अपेत वियाणो माने चला जाएगा जिसका वियाण विज्ञान यानि कि चुद्ध है वियाण इसका चला जाएगा निरत्थंग वे कलिंगरंग निरत्थंग का मतलब निरत्थक जैसे कलिंगर माने लकड़ी का सड़ा हुआ टुकड़ा जैसे लकड़ी का सड़ा हुआ टुकड़ा निरत्थक होता है बेकार होता है ऐसे ही ये तुक्ष जो शरीर है बिना वियाना का ये शरीर पर प्रत्वी पर लेट जाएगा अचिरंग वते कायो और ये जो दुक्ष की जो सम्विदना है ये इस्ताई नहीं है ये इस्तर है ये चली जाएगी इसका अगर हिंदी में हम सरल भासा में कहें तो वो इस प्रिकार है ओहो अस्थाई सरीर प्रत्वी पर लेट जाएगा तुछ बिना विज्ञान का निर्थक सड़े लठे जैसा यानि कि जो अस्थाई सरीर है ये प्रत्वी पर लेट जाएगा बिलकुल लठे की तरे जैसे लठी का सड़ाववा लठा होता है जिसके अंदर कोई जान नहीं होती जो तुछ होता है, नर्थक होता है, बेकार होता है ऐसा जानकर देशना के लिए उन्होंने बोला तब ये गाथा नमर इतालिस कही चित्त मग्गो की धन्यवाद थामन शरन कत्चा में धन्मन शरन कत्चा में